अगर आपका मोबाइल खो जाता है या चोरी हो जाता है तो ऐसे में जो है अब आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं और आपका जो मोबाइल है कोई भी चोरी करके ले जाता है तो उसको यूज नहीं कर पाएगा, क्योंकि आप इस वेबसाइट का यूज करके आप ऑनलाइन अपने मोबाइल को यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। फिर वो आपका जो मोबाइल है वो रद्दी के भाव हो जाता है। तो इसे कैसे करेंगे, कैसे आप इस पोर्टल पे आएंगे, कौन सा ये पोर्टल है और कैसे आप यहाँ से आप अपने मोबाइल के कंप्लेन को ऑनलाइन दर्ज कर सकते हैं ताकि पुलिस भी उसे फाइंड कर पाए, तो सब हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ नोटिफिकेशंस बेल को भी क्लिक कर ले ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे।
इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे यूआरएल में टाइप करना है C E I R dot G O V dot in करके। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे उसके बाद वेबसाइट का कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। और यहाँ पे जो है सी ई I R का जो फुल फॉर्म है आपको यहाँ पे मेंशन है, सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर, ये इसका फुल फॉर्म हुआ। इसको हम थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लॉट करेंगे तो नीचे यहाँ पे तीन पॉइंट हाईलाइट किया गया है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो है अगर आपके मोबाइल को जो है चोरी हो जाता है तो उसके लिए है यहाँ पे लिखा हुआ है स्टोनलेस, मतलब होता है चोरी हुआ। यहाँ पे लॉस्ट अगर खो जाता है, गुम हो जाता है तो उसके लिए आप यहाँ इस ऑप्शन को चूज करेंगे। और जैसे <clears throat> जो मोबाइल आपका गुम हो जाता है उस मोबाइल को ब्लॉक करते हैं तो उस मोबाइल को आप यहाँ से अनब्लॉक भी कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन से यहाँ पे मिलता है। और जो भी आप यहाँ पे कंप्लेंट दायर करेंगे उसको आप यहाँ से चेक रिक्वेस्ट स्टेटस आप उसको यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इसको कैसे करेंगे तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं कि अगर आपका मोबाइल गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है तो उसकी कंप्लेन यहाँ पे कैसे दर्ज करेंगे, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसको हम क्या करते हैं नीचे की तरफ स्लॉट करते हैं ताकि आपको विजुअल होगा। और यहाँ पे देखिए हाईलाइट किया गया है कि रिक्वेस्ट फॉर ब्लॉकिंग लॉस्ट या स्टोलन मोबाइल, यानी कि गुम चोरी हुआ मोबाइल, तो इस तरह से आपको यहाँ पे मेंशन रहता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ डिटेल्स आपको फिल करने पड़ेंगे। थोड़ा हम इसको नीचे की तरफ स्लॉट करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करेंगे, फर्स्ट में आप यहाँ पे करेंगे डिवाइस इंफॉर्मेशन, आप इसको फिल करेंगे। डिवाइस इंफॉर्मेशन यानी कि जो मोबाइल आपका चोरी हो गया है या गुम हो गया है उसका इंफॉर्मेशन आप इसमें डालेंगे। यहाँ पे कहता है मोबाइल नंबर डालने के लिए, जैसे आप इस पे कसर लाते हैं तो यहाँ पे मेंशन है कि जो मोबाइल आपका चोरी हो गया है उसमें जो सिम लगा हुआ है, चाहे आपके मोबाइल में दो सिम लग, लगा हो या एक सिम हो, आजकल मैक्सिमम जो मोबाइल होते हैं उसमें डबल सिम आते हैं, तो इसमें एक सिम का जो नंबर है आपको यहाँ पे डालना है। देख रहे हैं मोबाइल नंबर वन, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास डुअल सिम वाले में भी है दूसरा नंबर तो उसको भी आप डाल सकते हैं। तो अब आपके माइंड में आएगा कि अगर वो मोबाइल खो गया या चोरी हो गया तो उसको हम यहाँ पे कैसे फिल करेंगे।
तो देखिए इसमें जो भी आपका मोबाइल गुम हो गया है उसमें जो भी सिम लगा हुआ है उसमें से किसी एक सिम को जिस भी कंपनी का अगर आप यूज करते हैं सिम, उस स्टोर पे जाके उस नंबर को आप दोबारा से चालू करवाएंगे और उसे आप दूसरे मोबाइल में यूज करेंगे, क्योंकि उसमें ओटीपी आएगा तो उसको आपको यहाँ पे फिल करना होगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे मोबाइल का जो IMEI जो नंबर होता है आप यहाँ पे डालेंगे, पंद्रह डिजिट का होता है। अगर दूसरे स्लॉट का है आपके पास पता तो वो भी आप डालेंगे। तो ये कहाँ से मिलेगा, तो अगर आपके पास मोबाइल है तो आप आज ही उसे नोट करके रख लें, और नहीं तो आप जैसे परचेस करते हैं तो उसके जो बॉक्स आते हैं वहाँ पे मेंशन होता है वो नंबर, वहाँ से भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद डिवाइस ब्रांड, कौन से ब्रांड का आपका जो फ़ोन है वो है, आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ब्रांड जो है शो करना शुरू कर देगा, जिस भी कंपनी का है आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, जैसे मान के चलिए हमको सर्च करना है रियलमी, तो आप इस तरह से देखेंगे तो रियलमी मोबाइल टेलीकॉम इस तरह से आ जाएगा, तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद डिवाइस मॉडल नंबर आप यहाँ पे चूज करेंगे। उसके बाद अपलोड मोबाइल परचेजिंग इनवॉइस अगर आपके पास है, जब आप खरीदे हैं उसका जो बिल है वो आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद इसे हम थोड़ा और नीचे की तरफ स्लॉट करते हैं तो यहाँ पे अब आता है लॉस्ट इन्फॉर्मेशन, यानी कि आपका जो फोन है कहाँ पे गुम हुआ है उसके डिटेल डालने हैं। तो लॉस्ट प्लेस, कौन से प्लेस पे गुम हुआ है। सपोज अगर आप बिहार में ट्रेवल कर रहे हैं और मुजफ्फरपुर में हैं और मुजफ्फरपुर में अगर आपका मोबाइल खो जाता है तो यहाँ पे मुजफ्फरपुर डालेंगे, ठीक है। लॉस्ट डेट, किस डेट को आपका जो मोबाइल है वो गुम हुआ है वो डालेंगे, टाइमिंग डालेंगे। उसके बाद स्टेट यहाँ पे चूज करेंगे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे और उसके बाद यहाँ पे किस पुलिस स्टेशन के नज़दीक खोया है वो आप यहाँ पे डालेंगे। और यहाँ पे पुलिस कंप्लेन नंबर, यानी कि आपको जैसे मोबाइल खो जाता है तो आपको एक एफआईआर करना है, तो जैसे आप एफआईआर करेंगे वो कंप्लेन नंबर आप यहाँ पे डालेंगे और वो जो कंप्लेन नंबर है उसका जो फोटो क्लिक करके आप यहाँ पे अपलोड करेंगे, ठीक है। और कोई कंप्लेन है अगर और कोई ऐड करना चाहते हैं तो ऐड मोर कंप्लेन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे मोबाइल ऑनर पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जिसका भी मोबाइल खोया है उसका यहाँ पे कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको डालना है। सबसे पहले यहाँ पे ऑनर नेम डालेंगे, जिसके नाम पे आपका मोबाइल खरीदे हैं, परचेज किए हैं, उसका नाम डालेंगे यहाँ पे। उसका कोई अपलोड आइडेंटिटी, उसका कोई आइडेंटिटी प्रूफ डालेंगे, जैसे Aadhaar, PAN, voter ID card जो भी है आप यहाँ पे डालेंगे। उसका जो फोटो है क्लिक करके यहाँ पे अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आइडेंटिटी नंबर भी आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद एक ईमेल आईडी डालेंगे और ये जो कैप्चा है इसको एज it is आप यहाँ पे फिल करेंगे। फिल करने के बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालेंगे जिसपे गेट ओटीपी करके वेरीफाई करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो इस तरह से आपका जो यहाँ पे कंप्लेन है वो दर्ज हो जाएगा और उसके बाद जो आपका सिम है वो ब्लॉक हो जाएगा और ब्लॉक हो जाएगा सिम, तो उस ब्लॉक सिम को भी आप अनब्लॉक कर सकते हैं। कहाँ से अनब्लॉक करेंगे, तो देखिए जब आपका मोबाइल आपको मिल जाता है तभी तो वो क्या है, ब्लॉक हो जाएगा, उसको कोई भी यूज नहीं कर पाएगा। तो अगर आपको मिल जाता है आपका मोबाइल खोया हुआ या चोरी किया हुआ, तो आप यहाँ पे क्लिक करके उसको अनब्लॉक कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इन्फॉर्मेशन आएगा और इस डिटेल को आप फिल करेंगे। जैसे रिक्वेस्ट आईडी नंबर डालेंगे, इस पर मोबाइल नंबर डालेंगे और इस पे रीजन फॉर अनब्लॉक, क्यों आप उसको अनब्लॉक करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये ऑप्शंस आते हैं। रिकवर्ड बाय पुलिस, पुलिस द्वारा आपको मिल गया, या फाउंड बाय सेल्फ, आपने खुद से ढूंढ लिया, ठीक है। ब्लॉक बाय मिस्टेक, अगर गलती से आपने मिस्टेक कर दिया है या अदर रीजन जो भी है, आप इसमें से सेलेक्ट करके आप उसको अनब्लॉक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे कैप्चा एज it is डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट ओटीपी पे क्लिक करके यहाँ पे सबमिट करेंगे ओटीपी डाल के, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको अनब्लॉक भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपने जो भी यहाँ पे सबमिट किया है रिक्वेस्ट यहाँ से, तो अगर उसके स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके उसके स्टेटस भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। रिक्वेस्ट आईडी नंबर मिलेगा, उसको डाल के चेक कर सकते हैं कि जो आपका फ़ोन है वो ब्लॉक हुआ है या नहीं हुआ है, या उस पर अभी कहाँ तक किया जा रहा है, ये सब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। थोड़ा और हम नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे अगर आपका फ़ोन एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है, अगर आपके पास कीपैड फ़ोन है तो उसके लिए भी ऑप्शन है। आप यहाँ पे मैसेज के थ्रू आप उस चीज़ों को ब्लॉक कर सकते हैं, या आपके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है, आप चाहते हैं तो आप उसे एसएमएस के थ्रू भी ब्लॉक करवा सकते हैं। आपको टाइप करना होगा के वाई एम, उसके बाद यहाँ पे जो IMEI number जो है पंद्रह डिजिट के वो टाइप करके इस नंबर पे आपको भेजने होंगे। उसके बाद वो क्या होगा, ब्लॉक हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको इस वेबसाइट में देखने को मिलता है। और अगर आप कोई सेकेंड हैंड मोबाइल परचेज कर रहे हैं और आपको पता नहीं कि वो मोबाइल चोरी का है या सही है, तो आप यहाँ से ये भी चेक कर सकते हैं कि आप जो परचेज कर रहे हैं वो मोबाइल कहीं चोरी का तो नहीं है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है IMEI verifications का, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे कहता है मोबाइल नंबर डालने के लिए, आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, गेट ओटीपी पे क्लिक करके वेरीफाई करेंगे। उसके बाद वहाँ पे IMEI number वहाँ पे डालने को लिए कहेगा, उसको डाल के आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर वो चोरी का होगा, कोई रिपोर्ट किया होगा तो यहाँ पे शो कर देगा, अगर चोरी का नहीं है तो वो यहाँ पे सब चीज़ बता देगा। तो इस तरह से आप कोई भी सेकेंड हैंड मोबाइल अगर आप परचेज कर रहे हैं, अगर आपको डाउट है तो आप यहाँ इस वेबसाइट का यूज करके आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं कि कहीं वो मोबाइल चोरी का है भी या नहीं है। तो इस तरह से आप इस वेबसाइट का यूज करके आप अपने खोए हुए मोबाइल का रिपोर्ट कर सकते हैं, उसको ट्रैक कर सकते हैं, या कोई सेकेंड हैंड मोबाइल अगर आप परचेज कर रहे हैं तो आप उसको देख सकते हैं कि ये मोबाइल कहीं चोरी का तो नहीं है। तो इस तरह से आप इस वेबसाइट का यूज कर सकते हैं।